Hello friends, welcome to Knowledge Hub. फूल गोभी का उपयोग विभिन्न रोगों में। फूल गोभी रक्त शोधक है। गोभी में क्षारीय तत्व होते हैं। गोभी में पाया जाने वाला सल्फर और क्लोरीन का मिश्रण म्यूकस मेम्ब्रेन तथा आंतों की सफाई करता है। ये सब क्षार शरीर व रक्त को साफ करते हैं। इससे चर्म रोग, गैस, नाखून और बालों के रोग नष्ट होते हैं। रक्त की उल्टी होने पर फूल गोभी की सब्जी खाने से या इसे कच्ची खाने से रक्त की उल्टी होना बंद हो जाता है। अल्जाइमर्स की बीमारी में, अल्जाइमर्स वृद्ध लोगों में होने वाली बीमारी है, जिसमें याददाश्त, सोचने व बोलने की शक्ति पर नियंत्रण करने वाले मस्तिष्क के एक बड़े हिस्से को नुकसान पहुंचाता है। स्मरण शक्ति कमजोर हो जाती है। अल्जाइमर्स से बचाव एवं उपचार में फूल गोभी खाना मददगार हो सकता है। फूल गोभी के अलावा आलू, संतरा, सेब और मूली में वह तत्व होते हैं जो अल्जाइमर्स के इलाज में काम आने वाली दवा की तरह प्रभाव देते हैं। फूल गोभी में इनकी मात्रा सर्वाधिक होती है। वृद्धावस्था में फूल गोभी खाना लाभदायक है। बवासीर, रक्तस्रावी तथा अरक्तस्रावी दोनों प्रकार की बवासीर को फूल गोभी ठीक कर सकती है। फूल गोभी को घी में भूनकर सेंधा नमक डालकर खाएं। ज्वर होने पर फूल गोभी की सब्जी बिना तेल या कम से कम तेल का छौंक लगाकर बनाकर खाने से ज्वर ठीक हो जाता है। Okay friends, thanks for watching this video.